नमस्कार दोस्तों, Books Vio में आपका स्वागत है। The one percent solution for work and life, आपके कारोबार, नौकरी और जीवन को नई ऊंचाइयों तक पहुँचाने वाला एक प्रतिशत फॉर्मूला। अगले तीस दिनों को अपने जीवन के सर्वश्रेष्ठ दिन कैसे बनाएँ, बाय Tom Connellan. दोस्तों, यह पुस्तक आपके जीवन के परिवर्तन के बारे में और अपने जीवन में हर रोज़ एक नई ऊंचाई तक लाने के बारे में बताते हैं। दोस्तों, इसमें ऑथर बताते हैं कि परिवर्तन का समय है, द टाइम फॉर चेंज. इस पुस्तक में लेखक हमें छोटे-छोटे परिवर्तन करने या हर रोज़ एक परसेंट सुधार करके कैसे अपने जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है उसके बारे में बताते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ओलंपिक्स में जो एथलेटिक्स उनके स्वर्ण पदक जीतने और जो फोर्थ स्थान पर आने वाले के बीच का औसत अंतर सिर्फ एक प्रतिशत का होता है और वही एक प्रतिशत का अंतर बाकी लोगों से अलग करता है। दोस्तों, लेखक बताते हैं कि हम बाकी लोगों की तुलना में हंड्रेड परसेंट बेहतर कभी नहीं बन सकते, लेकिन हम सभी चीज़ों में एक प्रतिशत बेहतर तो बन सकते हैं। दोस्तों, हर कोई महान नहीं बन सकता, लेकिन हर कोई इस समय जहाँ भी है उससे बेहतर ज़रूर बन सकता है। दोस्तों, सफलता पाने का तरीका यही है कि आप लगातार छोटे लक्ष्यबद्ध सुधार करते रहे। ऑथर बताते हैं कि सफलता पाना आसान नहीं होगा, आपको अपनी कुछ पुरानी आदतें छोड़नी होगी, काम करने के पुराने तरीके बदलने होंगे और रास्ते में चुनौती आएगी उसे स्वीकार करना होगा। लेखक बताते हैं कि आप सारे समय जीत नहीं सकते, लेकिन अगर आप आज किसी चीज़ को कल से बेहतर करते हैं तो आपके पास एक विजेता का दिल हमेशा हो सकता है। दोस्तों, हमें सबसे तेज, सबसे ऊंचा और सबसे सबसे शक्तिशाली नहीं बल्कि ज़्यादा तेज, ज़्यादा ऊंचा, ज़्यादा शक्तिशाली होने का लक्ष्य गोल बनाना है। दोस्तों, कोई भी लक्ष्य गोल हासिल करने के लिए हमें हमेशा प्रेरणा, मोटिवेशन की ज़रूरत होती है और लेखक इस पुस्तक में प्रेरणा, मोटिवेशन को बढ़ाने के तरीके के बारे में बताते हैं। मोटिवेशन, प्रेरणा बढ़ाने का सबसे आ, आसान तरीका कार्य को बढ़ाना है। दोस्तों, किसी कार्य को आप जितना ज़्यादा करेंगे उसे करने के लिए उतना ही ज़्यादा मोटिवेट होंगे, और या यूँ कहें कि जितने ज़्यादा मोटिवेट होंगे उतने ही ज़्यादा वो कार्य करेंगे। दोस्तों, असल सवाल यह आता है कि हम प्रेरित होने के बाद, मोटिवेट होने के बाद शुरुआत कहाँ से करें। इसमें लेखक हमें बताते हैं कि शुरुआत करने का सबसे आसान तरीका है काम करना, चाहे भले ही ये कोई छोटा सा काम ही क्यों नहीं हो, पर काम की एक शुरुआत करना। अपने लक्ष्य को स्पष्ट करें, ऐसा कार्य चुनना चाहिए जो अपने गोल हासिल करने में आपकी मदद करे। लेखक का कहना है कि उस कार्य को अच्छी तरह करने में कोई मतलब नहीं जो आपके अपने गोल की ओर नहीं लेके जाता। इसको लेखक छोटे से एग्जाम्पल के द्वारा समझाते हैं कि आप वहाँ जाना चाहते हो जहाँ आपको जाना है, अगर वहाँ न जाके आप कहीं और जाते हो तो वो अच्छे से चलना, अच्छे से ड्राइव करना आपके लिए बेकार है। दोस्तों, जीवन भी किसी इसी तरह है। अगर अपना लक्ष्य सुनिश्चित, सुनियोजित नहीं है तो आप अच्छे से करके भी कहीं गलत कर रहे होंगे। दोस्तों, सफलता प्राप्त करने में स्वयं को ज़्यादा शक्तिशाली कैसे बनाएं, इसके बारे में लेखक भौतिकी साइंस का सहारा लेते हुए बताते हैं कि कार्य करने से वह निष्क्रिय निष्क्रियता दूर होती है जो आपको उसी जगह रोके रहती है। जैसा कि न्यूटन का पहला रूल्स कहता है कि जब तक किसी बाहरी शक्ति द्वारा कार्य न किया जाए, स्थिर अवस्था में रखी गई वस्तु स्थिर ही बनी रहती है और गतिमान वस्तु गतिमान ही बनी रहती है। दोस्तों, गति आपको चलायमान रखती है, स्पीड कीप्स you moving. कार्य काम में सिर्फ एक छोटा परिवर्तन ही बड़े परिणामों की ओर लेके जाता है। दोस्तों, इसमें ऑथर परेटो का सिद्धांत अप्लाई करने को कहता है, जो ट्वेंटी एटी सिद्धांत के कारण आपको अपने कार्यों में छोटे परिवर्तनों की तलाश करती है। दोस्तों, परेटो का सिद्धांत कहता है कि 20% कार्य हमें 80% रेवेन्यू जनरेट करता है। यानी सरल भाषा में समझा जाए तो 20% काम या 20% लोग 80% रेवेन्यू जनरेट करते हैं, लोगों को, लोगों का काम करते हैं। दोस्तों, किसी भी बड़े परिवर्तन या कार्य को अभ्यास, प्रैक्टिस से परफेक्ट बनता है। इस बारे में लेखक बताते हैं कि सर्वश्रेष्ठ में सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए दस हज़ार घंटों का अभ्यास की जरूरत। अभ्यास मात्र ही नहीं बल्कि सही तरीके से सुविचारित अभ्यास से ही प्रदर्शन बेहतर होता है। दोस्तों, अपने दैनिक कामों को सुविचारित अभ्यास से बदलने में के सरल सुझाव ऑथर देते हैं। ऑथर बताते हैं कि यह आकलन करें कि आप किसी कार्य को कितनी अच्छी तरह करते हैं और अगली बार कैसे उससे बेहतर बना सकते हैं। अपने गोल का फीडबैक लें, ऐसा लक्ष्य बनाएँ जो चुनौतीपूर्ण हो और दूसरों की मदद से हासिल किए जा सकते हो। दोस्तों, अपनी तुलना दूसरों के बजाय खुद से करें। इसमें लेखक बताते हैं कि आप यात्रा वहाँ से शुरू नहीं कर सकते जहाँ कोई दूसरा आपके आगे खड़ा है। आप वहाँ से शुरू नहीं कर सकते जहाँ आप सोचते हैं कि भविष्य में पहुँचेंगे। आप तो को तो यात्रा वहाँ से शुरू करनी पड़ती है जहाँ आप इस वक्त है।
इसलिए अपनी तुलना खुद से करना ज़्यादा उपयोगी होता है। सबसे ज़्यादा मायने यही रखता है कि आप अपने वर्तमान से एक प्रतिशत बेहतर बन जाए और अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़े। दोस्तों, लेखक इस पुस्तक में अपने भविष्य की योजना योजना बनाकर अपने लक्ष्य को पूरा करने की सलाह देते, लेकिन वर्तमान में अपना सर्वश्रेष्ठ करें। दोस्तों, आप आने वाले कल के बारे में सोच सकते हैं और शायद भविष्य के सपने भी देख सकते हैं, लेकिन वर्तमान में अपना सर्वश्रेष्ठ बेस्ट करना ही नियम लो है। दोस्तों, लेखक 30 दिन का फॉर्मूला बताते हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। दोस्तों 30 दिन तक हर दिन अपनी आदत, अपनी हैबिट्स की प्रैक्टिस करें, जिससे वह ऑटोमेटिक रूटीन बन जाएगी। और दूसरी आदतों के साथ भी ऐसा करें, एक बार में एक आदत की प्रैक्टिस करें, क्योंकि किसी नई चीज़ को आदी होने में आपके मस्तिष्क को कम से कम 21 दिन का समय लगता है, परंतु उसे कुछ दिन ज़्यादा करने से वह गहरी आदत बन जाती है, जिससे अपने लक्ष्य हासिल करने के लिए अपने नकारात्मक विचारों को सकारात्मक पॉजिटिव थॉट्स विचारों में विश्वास में बदल सके और अपने फिसलन को, अपने गिरने को असफलता में न बदल ले। दोस्तों, इसमें लेखक हेल्थ, स्वस्थ रहने के और समय समय पर अपने आप को रिचार्ज करने के लिए कहते हैं। ऑथर कहते हैं कि अगर आप अपने को रिचार्ज नहीं कर रहे हो तो कोई दूसरा निश्चित रूप से अपने को रिचार्ज कर रहा होगा। इसलिए दोस्तों, अपने कामकाज जीवन में एक वेकेशन लेकर या सप्ताह के अवकाश में आराम करें, तरोताज़ा करें और अपने खुद को एकदम फ्रेशनेस में लाए। अंत में लेखक बताते हैं कि अपने जीवन के सभी हिस्सों में एक साथ बेहतर बनने की कोशिश न करें। सबसे पहले एक क्षेत्र में सिर्फ एक प्रतिशत बेहतर बनने के लिए काम करें और उसे पुख्ता कर लें, फिर किसी दूसरे पहलू पर काम करें। जल्द ही आप एक प्रतिशत बेहतर बनने पर काम नहीं कर रहे होंगे, आप वह बन जाएंगे जो बनना चाहते हो। ज़्यादा तेज, ज़्यादा ऊंचा, ज़्यादा शक्तिशाली। धन्यवाद। दोस्तों, ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.